नमस्कार, JyotishIndrani में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ आपके हथेली में इंट्यूशन पावर की रेखाएं हैं, चिन्ह हैं, योग हैं, तो आपका इंट्यूशन पावर अच्छा होगा। तो इंट्यूशन पावर अच्छा होगा तो कहने का मतलब क्या कि आपको यदि आसपास में या फिर आपके साथ कोई भी घटनाएं दुर्घटनाएं होने वाली होती है तो पहले से आपको प्रकृति द्वारा संकेत दिया जाता है। क्योंकि देखिए प्रकृति द्वारा हमेशा संकेत दिया जाता है, आप इस चीज़ को जान लीजिए। भगवान को किसी ने नहीं देखा है, ठीक है, लेकिन हम लोग मानते हैं उन्हें। और देखिए माता पिता के समान होता है, जिस प्रकार से आप गलत कार्य करते हो तो माता पिता हमेशा आपको टोकते हैं, सही कार्य करते हो तो आपको अप्रिशिएट करते हैं। उसी प्रकार से आपको प्रकृति द्वारा हमेशा संकेत दिया जाता है। इंट्यूशन पावर यदि अच्छा हो तो आप उस संकेत को समझे, उस पर वर्क करें, फिर ये और स्ट्रांग हो जाएगा। और ब्रह्म मुहूर्त होता है ना 3 बजे के बाद, उस टाइम मेडिटेशन करें, प्रकृति से जुड़े, तो आपका ये चीज़ और स्ट्रांग हो जाएगा। आपका ओरा जो है ना बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। जब जातक का ओरा स्ट्रांग हो जाता है तो उस पर किसी भी तरह का निगेटिविटी नहीं चलता है। इस चीज़ को आप जान लीजिए। आप लोग बहुत पैसा खर्च करते हैं, मेरा राहु का महादशा चल रहा है, शनि का महादशा चल रहा है, महामृत्युंजय का जाप कराना है, ये कराना है, वो कराना, ठीक है आप पूजा करवाइए, मैं ये नहीं बोलती हूँ कि आप पूजा मत करवाइए, बट अपना ओरा को बहुत स्ट्रांग कीजिए। वो आप खुद कर सकते हैं। मान लीजिए आप बीमार हैं तो मेडिसिन आपको खाना है, ना कि दूसरों को। इसीलिए आप अपने आप को मजबूत करना है आपको, ना कि कोई और आपको मजबूत करेगा। तो ओरा आपको मजबूत करना है। यदि आपका इंट्यूशन पावर अच्छा है तो ये चीज़ होगा। तो कोई भी दुर्घटनाएं घटनाएं आपको सबसे पहली बात तो आभास हो जाना, पूर्वानुमान लग जाना। दूसरी चीज़ क्या था, सपना। अगर स्वप्न में आप कोई भी दुर्घटना देखते हैं वो 2-3 दिन के बाद या फिर सडन आपके साथ वो घटित होता है, तो कहीं ना कहीं आपका इंट्यूशन पावर बहुत स्ट्रांग है, जो कि केतु ग्रह द्वारा भी रूल किया जाता है। देखिए आप मेरी बातों को समझे, ये मत सोचे मैं बस लेक्चर दे रही हूँ, मैं बहुत इंपॉर्टेंट बातें कर रही हूँ, आप लोग समझिए इस बातों को। तो ये होता है। हम लोग टू द पॉइंट अगर बात करते हैं, इंट्यूशन पावर की रेखाएं कहाँ पे होती है, और ऐसे ज़्यादा फिलोसफर भी होते हैं। और देखिए हथेली को देख के आपको कैसे पता चलेगा, सबसे पहले आपको हथेली को देखना है। देखिए रेखाएं लाइंस आती हैं जाती हैं, ठीक है, ये चीज तो है, फैक्ट है कि रेखाएं आज आप अपने हथेली को देखो और 3 महीने के बाद देखना आपकी हथेली बिल्कुल चेंज हो गई। हाँ, कब चेंज होगी, जब आप कोई कार्य कीजिएगा। ऐसे अब आप निकम्मे की तरफ बैठे रहेंगे तो आपका कुछ भी नहीं होने वाला है, आपकी हथेली की रेखाएं चेंज नहीं होगी, वो जिस तरह जन्म के समय थी उसी तरह मरण के समय भी रहेगी। लेकिन आप कुछ कर रहे हो, एक्टिव हो, कुछ नया कर रहे हो, तो आपकी रेखाएं 100% चेंज होती है। ये चीज़ मैं आपको गारंटी से बोल सकती हूँ कि अगर आप वर्क कर रहे हो, आपके माइंड में आपका कुछ ना कुछ चल रहा है, तो आपकी हाथ की रेखाएं जरूर बदलती है। तो आपको देखना है अंतः प्रेरणा, इंट्यूशन रेखाएं। तो सबसे पहले आपको हथेली देखना है, क्या है हथेली आपका दार्शनिक हो। दार्शनिक हथेली कहने का मतलब आपको जब देखेंगे तो हथेली हल्का आयताकार हो और रेक्टेंगुलर भी हो और स्क्वायरी का मिश्रण हो, और फिंगरें सब जब देखेंगे तो एकदम से सुडौल ना हो। आप देखना किसी भी बड़े रिसर्च के क्षेत्र में गए हो या बड़े वैज्ञानिक के हथेली देखना, या फिर कोई भी जो अपने बहुत कुछ दिमाग से कार्य किया है, उनकी हथेली की फिंगरें सीधी नहीं रहती है, थोड़ा सा नोट जो है ना ये निकली हुई रहेगी, ये नोट प्लस थोड़ी बहुत टेढ़ी हल्की मतलब अटपटा सा दिखेगा, लगेगा नहीं कि बहुत अच्छा है। तो दार्शनिक हथेली हम लोग उसको बोलते हैं, इसलिए बोलते हैं क्योंकि हल्की सी टेढ़ी मेढ़ी टाइप में रहती है और नुकीली हो, जो भी पहला पोर हो बिल्कुल नुकीला हो, तो ऐसे हाथ को दार्शनिक हाथ बोला जाता है। मैं बता रही हूँ इंट्यूशन पावर किनका स्ट्रांग होता है रियल में। अब देखिए, अब अनुमान तो दस चीज का लगाएंगे, एक अनुमान तो पूरा हो ही जाएगा, इसको हम लोग नहीं बोल सकते हैं इंट्यूशन पावर। तो आपको हथेली के अकॉर्डिंग देखना, अगर हथेली आपकी दार्शनिक हो और हथेली की फिंगरें नुकीली हो, दार्शनिक कहने का मतलब आयताकार और वर्गाकार दोनों का मिश्रण हो और नोड सारे निकले हुए हैं, ये नोड जो होते हैं ना ये बीच का कम से कम निकला हुआ हो और हल्की सी फिंगर थोड़ी सी कर्व टाइप में लिए हुए हो, कर्व टाइप में, ठीक है, तो ऐसा होता है। तो ये लोग का पहला आपको ये चीज़ होता है, पहला इंडिकेशन ये मिलता है कि आप में इंट्यूशन पावर स्ट्रांग है। दूसरा इंडिकेशन क्या होता है, आपको ये रेखा, ये रेखा यदि किसी भी हथेली में है, किसी भी जातक के हथेली में है, चंद्र और बुध का कम्युनिकेशन बन रहा है, बुध और चंद्र, ये आपका मन हो गया, बुद्धि बुद्धि आपका इंटेलिजेंट हो गया, माइंड का हो गया एनर्जी, और ये हो गया मन। तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन यदि बन रहा हो, इन जातकों का बहुत अच्छा इंट्यूशन पावर होता है। ये लोग बहुत सफल ज्योतिषी बनते हैं, बहुत अच्छे प्रिडिक्शन करने वाले बनते हैं, फलित ज्योतिष में ये लोग पारंगत होते हैं। तो अगर आपको ये देखना है, ये अगर किसी भी जातक की हथेली में ये लाइन आपने देख लिया है तो आप आसानी से कह सकते हो इन जातक का इंट्यूशन पावर बहुत अच्छा होता है। लाइक एनिमल्स का जिस प्रकार से होता है, सूंघ के कोई भी चीज को पता लगा लेना, उस तरह से होता है इन लोगों का इंट्यूशन पावर। ये बहुत ही स्ट्रांग साइन होता है इंट्यूशन पावर के लिए, जिसे कि हम लोग छठी ज्ञान इंद्रिया बोलते हैं ना, कि इनकी छठी ज्ञान इंद्रिया एक्टिव है। एक साइन जो होता है जो कि आप लोग बार बार बोलते हैं कि एक्स का साइन का मतलब क्या होता है, एक्स का साइन का मतलब क्या होता है। देखिए अब मैं आपको इसको बता सकती हूँ। देखिए अगर यहाँ पे एक्स का साइन हो इस प्रकार से, ठीक है, इस प्रकार से जो कि टच किए हुए हो और यहाँ से इस तरह से भाग्य रेखा निकले, तो इसे हम लोग रहस्यमयी क्रॉस बोलते हैं। अगर ये क्रॉस यहाँ पे शनि माउंट के नीचे हो तो इनका भी इंट्यूशन पावर काफी अच्छा होता है। ये लोग भी बहुत अच्छे ज्योतिषी, बहुत अच्छे तंत्र मंत्र, बहुत अच्छे आध्यात्मिक रहस्यमयी विद्या जो होती, गुप्त विद्या जो मिस्ट्रिक साइंस होती है, इनमें ये लोग महारत हासिल कर सकते हैं। ये एक्टिव होता है। अब देखिए ये सब साइन हो तो आपको कुछ ना कुछ मेडिटेशन करना पड़ेगा, क्योंकि एक ही एक तरीका है, एक ही एक जरिया है जो कि आप डायरेक्ट प्रकृति से, नेचर से जुड़ सकते हैं, मेडिटेशन। अगर आप मेडिटेशन करते हैं तो आपके लिए ये बहुत अच्छा होता है। तो ये जो साइन हो ये काफी अच्छा साइन बोला गया है अगर एक्स का साइन आपके हथेली में हो। अब देखिए किसी किसी का आप देखेंगे इंट्यूशन पावर का तो है रेखा, बस टूटी फूटी और मंगल पर्वत उभरा हुआ हो। तो देखिए मंगल पर्वत उभरा हुआ हो और छोटी छोटी शाखा युक्त रेखा बहुत सारी हथेली में आपको दिख जाएगी। ये रेखाएं तो है, बट तो कभी कभी इन लोगों का क्या होता है, कभी कभी जाके इन लोगों का इंट्यूशन पावर काम करता है, ऑलवेज नहीं काम करता है, कभी कभी काम करता है, कभी कभी नहीं करता है। तो आपको ये नहीं समझना अगर आपकी रेखाएं टूटी हो इंट्यूशन पावर की शाखा निकली हो, मंगल पर्वत उभरा हुआ हो, तो आपको एनी टाइम आपको मिलेगा, नहीं मिलेगा। इसको टाइम टू टाइम कभी कभी इंट्यूशन पावर इनका एक्टिव होता है, कभी कभी डीएक्टिव होता है, ठीक है। ये भी आपको ध्यान देना है। बहुत ही हलचल युक्त अशांत प्रकृति के जातक हो जाते हैं, ये भी आपको ध्यान देना है। अब देखिए ये क्या होता है ना, मान लीजिए भाग्य रेखा ये हो गया और इस तरह से इंट्यूशन पावर की रेखाएं मान लीजिए इस तरह से, इस तरह से जाए, त्रिकोण बना ले चंद्र पर्वत से, देखिए ये ट्रायंगल, अगर आपको इस तरह से ट्रायंगल बना ले इंट्यूशन पावर के रेखाएं, तो ये लोग डेफिनेटली जो होते हैं बहुत बड़े ज्योतिषी होते हैं, जो कि बहुत सिद्धि प्राप्त होते हैं। जैसे कि नास्त्रेडेमस जो थे उनके हथेली में जरूर ऐसी लाइन होगी, मैं तो नहीं देखी हूँ बट ऐसी लाइनें जरूर होगी। इन लोगों का भविष्यवाणी हंड्रेड परसेंट सही जाता है। तो ये बहुत ही शुभ साइन होता है। अगर आपके हथेली में इस प्रकार से रेखाएं हैं, त्रिकोण बना रही है भाग्य रेखा से, और तो इन लोगों का बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होता है इंट्यूशन पावर, अंतः ज्ञान, अंतः प्रेरणा प्रवीण होते हैं गुप्त विद्याओं में ये लोग। और देखिए एक दो चीज और होता है, यहाँ पे अगर बुद्धा आइज हो तो ये इससे भी इंट्यूशन पावर अच्छा होता है, सिक्स सेंस एक्टिव होता है इन लोगों का। केतु माउंट भी आपका अच्छा वेल डेवलप हो, इनसे भी आपको इंट्यूशन पावर अच्छा होता है। तो हथेली में दो तीन योग मैंने बताया, एक देखिए बुद्धा आइज, एक इस तरह से रेखाएं हो इस तरह से, तो इंट्यूशन पावर इन लोगों का बहुत ही स्ट्रांग होता है। और ये लोग अगर और एक्टिव करना चाहते हैं तो ये लोग मेडिटेशन करें, और इंट्यूशन पावर जो भी इनको ऐसा पूर्वाभास होता है या फिर कुछ सपना आता है तो उस पर आप ध्यान दें और उस पर काम करें, तो ये लोग काफ़ी ज़्यादा सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं। तो इतने ज़्यादा इंट्यूशन पावर का महत्व होता है हमारे लाइफ में। तो आई थिंक आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है, समझ में आई होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो पुराने हैं तो शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।